तो दोस्तों फाइनली भारतीय प्राइवेट कंपनी के द्वारा अपने स्टेल्थ ड्रोन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बड़ा खुलासा किया गया है और ये एक ऐसा ड्रोन होगा जो कि ना केवल सर्विलांस को करेगा बल्कि ये अपने साथ में वेपन्स को भी कैरी करने में सक्षम होगा। तो इसके बारे में हमारी इस प्राइवेट कंपनी ने एक प्रोमो वीडियो को भी जारी किया, जिसको भी मैं आप सबको इस वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले आप सबको पता होगा कि हाल ही में जब भारत ने डिफेंस एक्सपो को होस्ट किया था तो उस समय हमारी एक प्राइवेट कंपनी ने अपने इस प्रोग्राम के बारे में अनवील किया था, जहां पर ये एक सरप्राइज की तरह था क्योंकि उससे पहले किसी को भी नहीं पता था कि इस कंपनी के द्वारा इस तरह के ड्रोन के ऊपर काम किया जा रहा है और ना ही इसको लेकर के उस समय भी कोई खास जानकारी पब्लिक डोमेन में डाली गई थी। और इस प्रोजेक्ट के बारे में सबसे ज़्यादा खास बात यह है कि हमारी Garuda Aerospace कंपनी जो कि इस ड्रोन के ऊपर काम कर रही है, तो उन्होंने लॉकहीड मार्टिन के साथ में मिलकर के एक जॉइंट वेंचर को सेटअप किया और अब हमारी Garuda Aerospace और साथ में अमेरिकन लॉकहीड मार्टिन कंपनी जो कि दो दो स्टेल्थ फाइटर जेट को बना चुकी है, तो इन दोनों के कॉरपोरेशन से अब इस नए ड्रोन को डेवलप किया जाएगा। तो इससे रिलेटेड Garuda Aerospace ने जो वीडियो जारी की है तो उसे भी आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और इससे रिलेटेड जितने भी क्रेडिट है वे आप सबको नीचे डिस्क्रिप्शन और साथ में स्क्रीन के ऊपर दिख जाएंगे। तो उम्मीद है कि अब यहाँ पर कॉपीराइट से रिलेटेड कोई इशू ना हो। तो फाइनली ये भारत का तीसरा फ्लाइंग विंग डिज़ाइन होगा। इससे पहले अगर आप भारत के फ्लाइंग विंग डिज़ाइन की बात करते हैं तो आप सबको हमारे पास घातक यूसीएवी और उसका जो छोटा स्विफ्ट टेस्ट बेड है तो ये देखने को मिलेंगे, जो कि हमारे पास फ्लाइंग विंग डिज़ाइन की कैटेगरी में आते थे। तो अब इस लिस्ट में ये Garuda Aerospace का वजीरा नाम का ड्रोन भी ऐड हो चुका है। और अगर आप इस ड्रोन की बात करते हैं तो सबसे पहले तो सर्विलांस और साथ में ट्रैकिंग के लिए ये ड्रोन अपने साथ अच्छे खासे जो सेंसर्स है उनको कैरी करेगा और साथ ही साथ इस ड्रोन से एचडी क्वालिटी की जो इमेजेस है उनको भी कैप्चर किया जा सकता होगा। और इसके बाद एडवांस ट्रैकिंग के लिए ये अपने साथ एक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल पोड को भी कैरी करने वाला है, जिससे कि आप सबको नेक्स्ट लेवल की जो सर्विलांस कैपेबिलिटीज़ है वो इस छोटे ड्रोन के साथ में देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ तो इस ड्रोन की मदद से हम एलओसी यानी कि पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर अपने जो मिशंस है उनको अंजाम देने में सक्षम होंगे, जहां पर ये भारतीय वायुसेना को क्लोज एयर सपोर्ट और साथ में भारतीय थल सेना को क्लोज ग्राउंड सपोर्ट प्रोवाइड कराने में सक्षम होगा, क्योंकि ये अपने साथ जो वेपन्स है उनको भी कैरी करने में कैपेबल होगा। और इसके ये जो वेपन्स है ये आप सबको इसके इंटरनल वेपन बे के अंदर देखने को मिलेंगे, जिसके कारण इसका जो आरसीएस है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम होगा और ओवरऑल इसका जो कुल मिलाकर के साइज़ है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा छोटा रखा गया है, जिससे कि दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम से इसको ट्रैक करके मार गिराना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। इसी के साथ में यहाँ पर इस ड्रोन में हमारा खुद का HAL का एक जो स्वदेशी इंजन है वो लगने वाला है, जिसके कारण आप सब यहाँ पर कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट ये जो ड्रोन है ये 100% इंडिजीनियस होने वाला है। तो इसी के साथ में इसकी रेंज को लगभग 160 किलोमीटर के आसपास का बताया गया है, लेकिन यहाँ पर वीडियो के अंदर ऐसा भी मेंशन किया गया है कि ये काफ़ी ज़्यादा बड़े एरिया को ऑलमोस्ट पूरे भारत को कवर करने में सक्षम होगा। तो हो सकता है कि यहाँ पर रेंज को लेकर के एडिटिंग में जो मिस्टेक है वो हो गई हो। इसी के साथ में ये जो ड्रोन है ये हमारे फाइटर जेट के साथ में भी कम्युनिकेट करने में सक्षम होगा, जिससे कि इसके पास जो लाइव डाटा होगा, जो कि रियल टाइम का डाटा रहने वाला है, तो उसको भी ये हमारे फाइटर जेट के साथ में शेयर कर सकेगा। और इसके बाद एक बड़ा इफेक्ट ये होगा कि हमारे फाइटर जेट की जो सिचुएशनल अवेयरनेस है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इस प्रोजेक्ट में सबसे पहले तो हमारी खुद की एक प्राइवेट कंपनी शामिल है, जिसके कारण आप सब कह सकते हैं कि डेफिनेटली इनके द्वारा जो टाइमलाइन है उसको मीट किया जाएगा। और अगर यहाँ पर टेक्नोलॉजी को डेवलप करने में कोई डिले होता है तो इसके लिए भारत ने अमेरिकन कंपनी यानी कि लॉकहीड मार्टिन जैसी एक जायंट का सपोर्ट लिया है, जिसके कारण आप सब कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट इसकी जो टाइमलाइन है उसको मीट किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम इस छोटे ड्रोन के माध्यम से टेक्नोलॉजी को हासिल कर लेते हैं तो आने वाले समय में हम उसे स्केल अप करके और ज़्यादा बड़ा सिस्टम भी बना सकते हैं, जैसा कि हम घातक यूसीएवी के साथ में करने वाले हैं। तो इससे आप सबको भविष्य में भारत के अंदर और जो बड़े ड्रोन्स के प्रोजेक्ट हैं वे दिखाई देंगे, जहां पर आप सबको ये देखने को मिलेगा कि भारत कहीं ना कहीं अब ड्रोन्स के मामले में जो टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्री है इनको भी एक काफ़ी ज़्यादा टफ कॉम्पिटिशन देने वाला है। तो दोस्तों इस सब के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको भविष्य में भी ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। और अगेन इस वीडियो के जितने भी क्रेडिट है वे आप सबको नीचे डिस्क्रिप्शन और साथ में स्क्रीन के ऊपर मिल जाएंगे। तो उम्मीद है कि यहाँ पर कॉपीराइट से रिलेटेड कोई इशू ना हो। तो बाकी तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।